सो, आज हम बात करने वाले हैं एक ऐसे business model के बारे में जिसके ऊपर मैंने पहले भी एक वीडियो बनाया हुआ था। उसका नाम है tailoring at your doorstep. ये जो एक business model है और एक जो ये आइडिया है, ये बहुत अच्छा आइडिया है, जो कि ये कस्टमाइज जो क्लोथ्स के ऊपर काम करता है। यानी कि आपके बॉडी फिटिंग के हिसाब से जो क्लोथ्स आपको फिट नहीं हो रहे, रेडीमेड जो क्लोथ्स आप परचेस करते हैं मार्केट से, वो कभी आपको लूज़ हो जाता है, तो उसे टेलर्ड करने के लिए डोर स्टेप पे आपके टेलर आएगा। तो ये कस्टमाइज क्लोथ्स का जो ट्रेंड है टेलरिंग एट डोर स्टेप, ये बहुत अच्छा business model है जो मैंने इससे पहले आपको बताया था एक वीडियो में। लेकिन आज हम बात करने वाले हैं जो मैंने वो आइडिया आपको बताया था उस टाइम, अब इस आइडिया पे बहुत सारे लोग काम कर रहे हैं। तो उसमें से एक let's dress up का business model जो है स्टार्टअप मार्केट में अभी आया है और उनके जो फाउंडर का नाम है, उनका नाम है दृष्टि आनंद। दृष्टि आनंद जो उनकी फाउंडर हैं, आ, वो कैसे इस business model में वो अपने आप को लॉन्च किया उन्होंने, क्योंकि वो पहले एक डॉक्टर थी, तो डॉक्टर से मूव ऑन किए हैं इस let's let's dress up का जो business model है tailoring at a doorstep, ये जो business model है, इस business model में उन्होंने ये देखा कि या जो आ, सभी लोग जो क्लोथ्स परचेस करते हैं शोरूम से या फिर किसी भी आपके नियरेस्ट मार्केट से आप लोग खरीदते हैं, तो उन्होंने ये नोटिस किया कि कोई भी कोई जब अपना कपड़ा खरीदता है, कोई भी फेवरेट क्लोथ खरीदता है, तो वो जो घर पे लाता है तो उसे वो कपड़ा फिट नहीं आता है, वो क्लोथ्स फिट्स नहीं फिट नहीं आते हैं, तो कहीं ना कहीं उनको उसे टेलर्ड कराने की ज़रूरत पड़ जाती है उनके साइज़ के हिसाब से। और मोस्टली ऐसा होता है कि आप जब कोई गारमेंट खरीदने के लिए जाएंगे जब किसी शोरूम में, वहाँ से आप गारमेंट रेडीमेड खरीद के लाएंगे, तो बिल्कुल ऐसा नहीं होगा कि वो आपकी बॉडी के हिसाब से फिटिंग होगा उसका, वो ऊपर नीचे हो जाता है। तो उसको आपको टेलर कराना पड़ता है अपने साइज़ के हिसाब से, लेंथ कराना हो या फिर आपको अपने पैंट को नैरो बॉटम करना हो जो कि ट्रेंड में चलता है। तो वैसे ही दृष्टि आनंद ने ये नोटिस किया, यार हम कपड़े तो खरीद के लाते हैं, लेकिन मोस्ट ऑफ the time जो है उसे हम लोग को मतलब कि कस्टमाइज़ करना पड़ता है खुद के अपने हिसाब से। तो ऐसे ही दृष्टि आनंद जो है, इनकी जो फाउंडर हैं let's dress up की, इनके घर में वेडिंग था, शादी थी। तो शादी में जो आ, सारे उनके फैमिली वालों ने ये कहा कि आ, तुम जितने भी क्लोथ्स हैं हमारे जो शादी में हम पहनेंगे उसे कस्टमाइज़ कराओ टेलर के पास ले जाके, क्योंकि सारे फिटेड नहीं आएंगे, हम बॉडी के हिसाब से फिटेड नहीं है वो, तो उसे आप कस्टमाइज़ करा के हमारे फिटिंग के हिसाब से बनवाओ। तो उन्होंने ये देखा यार सभी लोग के साथ में ये प्रॉब्लम ज़रूर आती है कि उन्हें कस्टमाइज़ कराना ही पड़ता है, अपने बॉडी के हिसाब से जो क्लोथ्स है उसे स्टिच कराने की ज़रूरत पड़ती ही पड़ती है। तो शादी में उन्होंने ये देखा कि जब उन सारे कपड़ों को उन्होंने कलेक्ट किया और जाके एक टेलर के पास में जब टेलर को दिया कपड़ों को कि भैया इसे टेलर करके दे दो, आप स्टिच कर दो, कस्टमाइज़ करो, तो बहुत सारी बातें उन्होंने नोटिस किया। पहला बात तो ये नोटिस किया कि जब वो क्लोथ दे रही हैं एक टेलर को, तो वो एक अच्छे साइज में मेजरमेंट के हिसाब से वो स्टिच करके जिस जो भी साइज होता है परफेक्टली उस साइज से वो कस्टमाइज़ करके नहीं दे रहा है, पहली बात। उसके दूसरी बात ये कि वो प्राइस भी ज़्यादा ले रहा है।
प्राइस भी ज़्यादा ले रहा है और काम भी अच्छा करके नहीं दे रहा है। तो वो उन्होंने ये बात नोटिस किया और फिर उसके बाद अपने वार्डरोब में वो जब भी हमेशा अपने वार्डरोब को खोलती तो वो ये नोटिस करती कि उनके वार्डरोब में जो भी क्लोथ्स हैं, जो भी कपड़े हैं, वो मतलब कि मोस्टली कस्टमाइज़ किया हुआ है, मतलब साइज़ के हिसाब से फिट नहीं है कोई भी कपड़े, तो उसे वो जाके कहीं ना कहीं उन्होंने टेलर करवा ही होता है और कोई भी टेलर उन्हें अच्छा कभी नहीं मिल रहा है, कभी मिलता भी है तो टाइम पे नहीं दे रहा है। तो इससे उन्होंने नोटिस किया, जब उनके घर में शादी हुई थी तो बहुत सारे लोगों का जो उनके रिलेटिव्स हैं, उनका जो कपड़ों को जब उन्होंने कस्टमाइज़ करने के लिए सोचा और लेके गई जब टेलर के पास में, तो टेलर ने क्वालिटी नहीं दिया, प्राइस हाई रखा। तो उनके दिमाग में ये बात आया कि ये उन्होंने जब नोटिस किया कि यार सभी लोगों को ये प्रॉब्लम आ रहा है जो जो गारमेंट्स है उसके कस्टमाइजेशन के रिलेटेड, तो वो सोची कि यार ऐसा कोई हमने एक बिजनेस बिजनेस या फिर स्टार्टअप हमें लॉन्च करना चाहिए जो कि इस प्रॉब्लम को सॉल्व करे। तो फिर उनके दिमाग में बात बहुत दिन से चल रहा है, लेकिन फिर भी उन्होंने जल्दी से स्टार्ट नहीं किया। पहले बहुत सारे जो वुमेंस हैं, क्योंकि ये जो प्रॉब्लम है मोस्ट ऑफ प्रॉब्लम जो वुमेंस में ज़्यादा आती हैं, क्योंकि जो भी वुमेन है वो जब गारमेंट खरीद के लाती हैं तो उन्हें चाहिए होता है कि उनके बॉडी के हिसाब से फिट मिले उन्हें जो भी कपड़े हैं। तो वो जो ये जो मार्केट है ये ज़्यादातर लेडीज़ और वुमेन का ही मार्केट है, जो क्लोथ कस्टमाइजेशन का है, जो टेलर करने का होता है। तो वो बहुत सारे लोगों से उन्होंने राय लिया, पूछा कि मेरे दिमाग में ये जो स्टार्टअप है tailoring at your doorstep, यानी कि let's dress up का माइंड में उनके दिमाग में जो आइडिया चल रहा था, तो उन्होंने बात किया सबके साथ में मिलकर कि क्या हम इस टाइप का बिजनेस अगर मैं स्टार्ट करती हूँ तो क्या आप सपोर्ट करेंगे और क्या आपको ये प्रॉब्लम आ रही है इस चीज़ के ऊपर में। तो सारे जो वुमेंस हैं उन्होंने एग्री किया इस बात पे कि हाँ, हमें इस चीज़ की प्रॉब्लम आ रही है कि हम जो भी मोस्ट ऑफ अपने गारमेंट्स परचेस करते हैं उसे कस्टमाइजेशन कराना ही पड़ता है अपने बॉडी के फिटिंग के हिसाब से। तो उनके दिमाग में बात जो है खटका, उन्होंने ये नोटिस किया कि ये प्रॉब्लम है, टेलर मतलब उसके ऊपर पायलट किया। क्योंकि मैं आपको बोलता हूँ हमेशा, जब भी आप कोई सा भी ऐसा बिजनेस सोच रहे हैं या फिर स्टार्टअप, तो उसके ऊपर एग्जैक्ट तुरंत मतलब कि आप काम मत करिए, लॉन्च कर दीजिए उसे, ऐसा नहीं। उसके पहले पायलट करिए, पहले लोगों से जानकारी लीजिए कि मैं इस स्टार्टअप के बारे में मेरे दिमाग में ये चल रहा आइडिया, तो क्या ये सक्सेस होगा, आप लोग मतलब सपोर्ट करेंगे, ये प्रॉब्लम क्या आपके साथ में आ रही है नहीं आ रही है। तो उन्होंने ये बात नोटिस किया और वो भी जल्दी से मतलब कि स्टार्टअप लॉन्च नहीं कर दिया उन्होंने, जो दृष्टि आनंद है, पायलट किया उन्होंने, पूछा लोगों से, लोग एग्री हुए हैं, वुमेन्स एग्री हुई कि हाँ ये दिक्कत है। तो फिर वो आगे बढ़ी, उसके 2019 में उन्होंने लॉन्च कर दिया let's dress up का स्टार्टअप बिजनेस, जो कि tailoring at your doorstep, मतलब आपके घर पे टेलर जाएगा, आपके कपड़े को कस्टमाइज़ करेगा और आपको डिलीवर कर देगा घर पे। तो इसके ऊपर भी उन्होंने ये पहले मार्केट में निकल के पहले उन्होंने ये जांच पड़ताल किया कि आखिर जो बाकी tailors हैं जो अपने शॉप पे बैठे हुए हैं उनके उनके बिजनेस का पेन क्या है, मतलब कि दिक्कत क्या आ रही है उनके बिजनेस में, जो मैं मुझे मतलब अगर वो बिजनेस करे तो उन्हें ये प्रॉब्लम नहीं आए और उनका बिजनेस स्मूथ चले। तो tailors उन्होंने जाके बात किया कि आपको क्या कहाँ पे दिक्कत आती है। तो tailors ने कहा कि हमारा थर्टी परसेंट ऑफ टाइम है वो कटिंग, फैब्रिक कटिंग में, उसके बाद कस्टमर को कन्विंस करने में, कस्टमर को डिज़ाइन दिखाने में थर्टी परसेंट ऑफ टाइम जो उनका जाता जाता है। और प्राइसिंग के ऊपर झंझट भी बहुत करना पड़ता है उन लोगों को कस्टमर से, और कस्टमर को उनका जो स्टाइल है, जो डिज़ाइन है वो भी कस्टमर को पसंद नहीं आता है। तो उसमें कन्विंस करने में, फैब्रिक को कटिंग कर, कटिंग करने में, डिज़ाइंस को तैयार करने में, पैसे को सेटल करने में कस्टमर के साथ में, इन सब चीज़ों में बहुत दिक्कत आती है। तो दृष्टि आनंद ने सोचा कि ये दिक्कत जो है मेरे टेलर में भी, मतलब मेरे कॉन्सेप्ट में भी आ सकता है let's dress up में, तो हम हमें इसे कवर करना है। तो उन्होंने सोचा कि मैं कुछ ऐसा करूँगी जो प्रॉब्लम मेरे स्टार्टअप में नहीं है। तो let's dress up जो उन्होंने जब लॉन्च किया तो उसका business model कैसे है, कैसे ये business model पे वो काम करेंगी ताकि लोगों तक ये सर्विस पहुंचाए। तो इस business model में होगा ये कि इनका एक ऑनलाइन प्लेटफॉर्म है। आप सभी को पता है और भी बहुत सारे अभी अर्बन क्लैप या अर्बन क्लैप पे इस जो फंक्शन है अवेलेबल है, आपको अगर कस्टमाइज़ कराना है तो वहाँ से जाकर करा सकते हैं आप। तो उसी टाइप से इनका जो पोर्टल है, एक वेबसाइट है जहाँ पे आपको ऑर्डर करना होगा। तो ये होगा कैसे, तो इन इस business model को सेट करने के लिए आ, मैंने पहले वाले एक वीडियो में बताया था आपको कि इस बिज़नेस को स्टार्ट करने के लिए पहले दृष्टि आनंद ने let's let's dress up का जो स्टार्टअप है इसके लिए वो पहले इंडिविजुअल tailors के पास गई। उन्होंने बात किया कि मेरा ये स्टार्टअप है, ये tailoring at your doorstep का, मतलब कि let's dress up का, क्या आप मुझे सपोर्ट करेंगे और क्या मेरे साथ मिलकर आप काम करेंगे। वो कन्विंस करने के लिए हर टेलर, इंडिविजुअल टेलर के पास गई, बात किया उन्होंने। और वो भी ऐसा नहीं कि टेलर को ऐसा भी ऐरा गैरा, मतलब एक अच्छा टेलर जो कि अच्छा काम करे और उसका काम पसंद आया उनको। तो इंडिविजुअल वो जाके टेलर से बात करी और पूछी कि ऐसा सा मेरा स्टार्टअप है, मैं इसे लॉन्च कर रही हूँ, आप सपोर्ट करेंगे? तो उन्होंने बोला कि हाँ बिल्कुल हम सपोर्ट करेंगे, मैं काम करूँगा आपके साथ मिलके। तो let's dress up में उनके साथ अभी फ़िलहाल दस लोगों की टीम है, दस लोगों की टीम। अब ये business model काम कैसे करती है आप लोग ये सोच रहे होंगे। तो इस business model के अंदर में होता ये है कि वेबसाइट है, उसके ऊपर कस्टमर जाएंगे, उसके बाद वहाँ पर वो एक सेलेक्ट करेंगे अपना जो भी टाइम है, शेड्यूल है कि कब उनको क्लोथ्स चाहिए कस्टमाइज जो करवाएंगी, एक टाइम, एक शेड्यूल, एक टाइम फ्रेम चूज़ करेंगी। टाइम फ्रेम चूज़ करने के बाद में वो उनके कैटलॉग, जो कि let's dress up का जो पोर्टल पे कैटलॉग है, कैटलॉग से वो अपने स्टाइल को सर्च करेंगी, सेलेक्ट कर लेंगी साइज, टाइम सेलेक्ट कर लेंगी, अपना जो इस स्पेसिफिकेशन है, जो अपना साइज़ है वो वो वहाँ पे मेंशन करेंगी कि मेरा ये साइज़ है, मेरे को कैटलॉग में से ये डिज़ाइन चाहिए, उसके बाद मेरा टाइम फ्रेम ये है, मुझे इतना जल्दी चाहिए। तो उसके हिसाब से जब वो सारा कुछ पोर्टल पे अपना इन्फॉर्मेशन दे देंगी तो let's dress up से उनके पास एक कोरियर पार्टनर, लॉजिस्टिक्स एक बंदा आएगा, उनका वो गारमेंट, जो भी गारमेंट जिससे वो कस्टमाइज़ करना चाहती हैं, स्टाइल चूज़ कर लेंगे, सारा कुछ उनका डिटेल हो गया। उसके बाद जो भी गारमेंट अपने पास से देना चाहती हैं तो वो जो टेलर होगा, सॉरी वो जो लॉजिस्टिक पार्टनर होगा, वहाँ से जो जो कपड़े हैं उसे उठाएगा वो और डायरेक्ट लेके चला जाएगा उस इंडिविजुअल टेलर के पास, टेलर के पास चला जाएगा और वो टेलर उसे डिज़ाइन करेगा। और क्योंकि टेलरिंग एट डोर स्टेप इसमें पैसे लॉजिस्टिक पार्टनर्स को भी जाता है, जो आपके पास से जो कस्टमर के घर पे जाएगा, वहाँ से कपड़ा उठाएगा, फिर एक इंडिविजुअल टेलर को देगा, तो इसके अंदर और दूसरे टेलर से दस रुपये या बीस रुपये का मार्जिन हायर होगा अगर आप करवाते हैं अपने कपड़े को कस्टमाइज़। तो जब सारा कुछ सेलेक्ट करने के बाद जब लॉजिस्टिक पार्टनर वहाँ से वो क्लोथ उठा के ले जाएगा, फिर इंडिविजुअल टेलर को दे दे देगा, तो इंडिविजुअल टेलर उसी टाइम फ्रेम पे उनके डिज़ाइन को मतलब कि पूरा अच्छे तरीके से बनाएगा साइज़ के हिसाब से, क्योंकि साइज़ का भी जो इंडिया में हमारे यहाँ पे है फंक्शन वो बहुत बुरा है, लोगों का साइज़ इधर उधर बहुत ज़्यादा होता है। तो फर्स्ट इंडिया का एक साइज़ चार्ट उन्होंने लॉन्च किया जो कि थोड़ा यूनिक है, तो उस साइज़ के हिसाब से जो टेलर होगा वो कस्टमाइज़ करेगा उस क्लोथ को। कस्टमाइज़ करने के बाद में वो ऐसा नहीं कि टेलर तुरंत दे देगा कस्टमर को कि उसके अंदर अब क्या पता टेलर ने सही से उसको स्टिच नहीं किया है, सही से कस्टमाइज़ नहीं किया, साइज़ सही से डाला नहीं है उसके अंदर, तो वो डायरेक्ट कस्टमर के पास पहुंच जाएगा तो इज़्ज़त ख़राब हो जाएगी कंपनी की जो स्टार्टअप है। तो पहले क्या होता है, बनाने के बाद में, कस्टमाइज़ करने के बाद में ड्रेस को वो पहले let's dress up की टीम के पास जाएगा, यानी कि उनकी कंपनी में, let's dress up की कंपनी में वो लोग उसे वेरीफाइड करेंगे, चेक करेंगे कि हाँ भैया ये कपड़ा सही से बना हुआ है, अच्छा है, और ये मतलब कि उन्होंने क्वालिटी चेक कर लिया है, अच्छा है, तो अब इसे हम कस्टमर को दे सकते हैं। तो वो जो वेरीफाइड कर देंगे, क्वालिटी चेक उनकी टीम कर लेगी let's dress up की, तो वहाँ से फिर लॉजिस्टिक पार्टनर उठा के उनके टाइम फ्रेम पे डोर स्टेप पे उनके कस्टमर के वो जो प्रोडक्ट है, जो उनका कस्टमाइज जो ड्रेस है, वो डिलीवर कर देगा इसके अंदर। और डे बाय डे उनका जो स्टार्टअप है वो बूस्ट कर रहा है, क्योंकि आपको पता है लॉकडाउन और भी आया था, तो लॉकडाउन में कोई भी काम चल नहीं रहा था, तो लॉकडाउन के बाद उनका जो स्टार्टअप है धीरे धीरे ग्रो ग्रो करना चालू हुआ है। और क्योंकि आप सभी को पता नहीं होगा, मैं आपको बता देना चाहूँगा ये कि 2017 से 2024 तक का एक टाइम फ्रेम में देखा गया है, ये ये मतलब कि एक वैल्यूएशन निकाला गया है कि जो कस्टमाइज टेलरिंग और जो क्लोथ्स का जो मार्केट कैप है कितना है, क्या हो सकता है इस फ्यूचर में। तो customised tailoring जो है, टेलरिंग एट डोर स्टेप, जो वुमेन्स जो वुमेन्स ड्रेसअप में कस्टमाइज करने के लिए जो इनका जो मार्केट है वुमेन्स ड्रेसिंग में, ये बहुत बड़ा है। वो भी किसमें, टेलरिंग किया हुआ, स्टिच किया हुआ, जो कि वो कस्टमाइज उनके हिसाब, साइज़ के हिसाब से। तो इसका जो मार्केट है 2017 से लेकर 2024 तक का इनका जो जो ट्रेंड है बहुत ऊंचा होने वाला है। और 2024 तक तो 690 बिलियन डॉलर का स्टार्टअप ये बन जाएगा जो भी काम करेगा। क्योंकि टेलरिंग, customise tailoring और जो ये ड्रेसअप का जो मार्केट है, जो कि वुमेंस बहुत पसंद करती हैं, उनके कपड़े, उनका जो कपड़ा है अच्छे से स्टाइल्ड और कस्टमाइज़ किया हुआ हो, क्योंकि वो ज़्यादा पसंद करती हैं अपने फिटिंग के हिसाब से पहनना कपड़े। तो उनका जो 2024 तक का ये मार्केट कैप बहुत बड़ा है। तो अब सोच रहे होंगे दृष्टि आनंद कैसे अर्न करती है। तो हर एक ऑर्डर से 2000 का जो प्रॉफिट आता है उसमें से 50% ग्रॉस मार्जिन जो है वो बचता है, जिसमें से वो बाकी अपना काम वो लोग सारे उनकी टीम कर लेती है। और ये जो मार्केट इनका जो बन गया है, अब इनके जो स्टार्टअप है इनका बहुत डे बाय डे ग्रो कर रहा है, इनका जो business model है ये, क्योंकि मैंने आपको इससे पहले बताया था, लेकिन अब लोग इस पर कूद रहे हैं। अब क्या है कि धीरे धीरे उनका सिक्स एक्स गुना इनका स्टार्टअप डे बाय डे बढ़ रहा है और अच्छा पैसे कमा रही हैं ये। और उसके बाद इनके स्टार्टअप में अब इन्वेस्टमेंट भी धीरे धीरे आ रहा है। अब जो भी इन बड़े बड़े इन्वेस्टर्स हैं उनके स्टार्टअप में आ, मतलब कि इच्छुक है इन्वेस्ट करने के लिए, और वो इन्वेस्ट कर रहे हैं और अच्छा पैसा कमा रही हैं बैठे बैठे। उनका कंपनी चल रहा है, दस लोगों की टीम है इनके पास। वो सारा वो चाहते हैं कि उनके प्लेटफॉर्म पे लॉजिस्टिक, टेलर, उसके बाद जो भी उनकी जो टीम है, जो दस लोगों की टीम है, वो काम एक प्लेटफॉर्म पे वो रखें और उनका कंपनी जो स्टार्टअप है अच्छे से चलना स्टार्ट कर जाए। तो ये जो मार्केट जो है इसका कस्टमाइज क्लोथ्स का, बहुत आगे फ्यूचर इसका ब्राइट है। तो अगर आप इस इस business model में काम करेंगे तो आपको प्रॉफिट बहुत होने वाला है, क्योंकि मैंने पहले बताया था कि टेलरिंग एट डोर स्टेप का जो कॉन्सेप्ट मैंने बहुत पहले ही सोचा था और आपको बताया था, लेकिन आप लोगों ने शायद शायद ध्यान नहीं दिया होगा। लेकिन अब जो दृष्टि आनंद जैसे लोग जो डॉक्टर के अपने डिपार्टमेंट को, मतलब कि जो उनका प्रोफेशन था उसे छोड़ के let's dress up dress up जो इनका जो स्टार्टअप है इन्होंने लॉन्च किया है, ये क्यों किया? क्योंकि इसके अंदर उन्होंने देखा कि लोगों को प्रॉब्लम आ रही है, तो जहां लोगों को प्रॉब्लम दिखती है वहां entrepreneurs को अपॉर्चुनिटी दिखती है। तो उन्होंने जो entrepreneurs की जो जर्नी है उनकी एंटरप्रेन्योरशिप की, वो एंटरप्रेन्योरशिप की जर्नी उनकी स्टार्ट हो गई है और वो अपना एक नया उन्होंने फ्यूचर इसमें देखा और काम कर रही हैं और वो बहुत अच्छा पैसा कमा रहे हैं। इनफैक्ट उनके जो हस्बैंड है वो भी उनके साथ में है, वो दोनों मिल के स्टार्टअप को आगे ग्रो कर रही हैं और स्टार्टअप को बढ़ा रही हैं। तो ये वीडियो उन सभी लोगों को भेजिए जो कि टेलरिंग की दुनिया में कुछ करना चाहती हैं। तो let's dress up type से वो भी कुछ कर सकते हैं। लेकिन पहले आप जो भी सोच रहे हैं इसका मॉडल, उस मॉडल पहले पायलट करिए। और ये जो इनका जो let's dress up का स्टार्टअप है, गुड़गांव बेस्ड business model है, गुड़गांव का है ये, मतलब कि स्टार्टअप जो है गुड़गांव बेस्ड है यहीं पर। तो अभी जहाँ भी कर रहे हैं तो पायलट करिए और उन सभी लोगों को आप शेयर कर सकते हैं कि बहुत सारे लोग, मेरे को कमेंट भी आया था पहले वाले वीडियो में, बहुत सारे बोल, बोल, लोग बोल रहे थे कि मुझे टेलरिंग में कुछ करना है यूनिक, तो टेलरिंग में करना है तो आप आराम से एट डोर स्टेप का ऑनलाइन सर्विस कर सकते हैं, जैसे, जैसे इन्होंने लॉन्च किया है। तो भाई बस यही था आज का वीडियो, होप आप लोग को अच्छा लगा होगा। अगर अच्छा लगे तो लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें चैनल को, और शेयर करें उन सभी एंटरप्रेन्योर्स फ्रेंड्स में जो कि स्टार्टअप की दुनिया में कुछ करना चाहते हैं। तो फिर बस मिलते हैं आपसे किसी नेक्स्ट वीडियो में। So entrepreneurs, be motivated, do startup and become entrepreneur. This is Adarsh and you are watching Business Skill with Aadarsh Singh, signing off.